हेलो फ्रेंड्स, इनवर्टिब्रेट जूलॉजी की सीरीज में इस वीडियो क्लास में हम पढ़ेंगे Fasciola hepatica के लाइफ साइकिल, उसका flame cell, external morphology, reproductive system और जितने भी इसकी लार्वल स्टेजेज हैं उनका हम यहाँ पे विस्तार से सचित्र वर्णन पढ़ेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं जो यकृत फ्लूक है, Fasciola hepatica है, वो पाया कहाँ पे जाता है, उसका आवास कहाँ पर है। तो जैसा कि हम चित्र में देख रहे हैं, इसकी जो लाइफ साइकिल है वो द्विपोषी, Fasciola hepatica एक द्विपोषी यानी कि डाइजेनेटिक परजीवी है और इसका जीवन वृत्त दो परपोषियों यानी कि होस्ट में पूर्ण होता है। एक कहलाता है प्राइमरी होस्ट जो कि सीप यानी भेड़ में, और दूसरा कहलाएगा सेकेंडरी होस्ट यानी कि जलीय गैस्ट्रोपोड जो कि होता है एक जलीय मोलस्का, घोंघा होता है जो। तो इसका जो जीवन होगा वो दो परपोषी होस्ट में पूर्ण होगा। इसके बाद देख लेते हैं इसका External morphology. आकारिकी के अनुसार यह एक द्विचूसक यानी कि डायस्टोम प्रकार का ट्रीमेटोड है। हम देख रहे हैं इसका ये जो ऊपर का सिरा है ये माउथ कहलाएगा और इसके चारों तरफ ओरल सकर, ये जो है एक चूसक लगे हुए हैं, सकर यानी चूसक लगे हुए हैं मुख के चारों ओर। और जो इसके बाद ये गोनोपोर है, इसको हम कहते हैं जनन छिद्र, ये इसका जनन छिद्र है और ये है पोस्टीरियर सकर। तो ये एक बाहरी संरचना है Fasciola hepatica की। इसके बाद क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। और देखिए ये जो वीडियो क्लास है ये सभी एग्जाम के लिए यूजफुल हो, यूजफुल है, चाहे वो टीजीटी पीजीटी एग्जाम हो, बीएससी के स्टूडेंट हो या फिर नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो स्टूडेंट। तो क्लासिफिकेशन में इसका फाइलम है प्लेटीहेलमिन्थीज, क्लास है ट्रीमेटोडा, आर्डर है डाइजीनिया, फैमिली है फैसियोलिडी और जीनस है फैसियोला। इसके बाद इसका Digestive system, पाचन तंत्र इसका कैसे होता है, चित्र में हम देख रहे हैं कि ये इसकी एलिमेंट्री कैनाल है, इंटेस्टाइनल आहार नाल है, और जो कि एक सीधी रेखा की तरह है। और जो मुख है वो अंदर की ओर ग्रसनी जिसे फेरिंग्स कहते हैं उसमें खुलता है। फेरिंग्स के पश्चात एक छोटी तथा सक्रिय ओएसोफेगस होती है और आंत्र जो होता है वो दो शाखाओं में विभाजित हो जाती है। ये देखिए, एक इधर की तरफ और एक इधर की तरफ, दो शाखाओं में विभाजित हो जाती है। फिर जिन्हें क्या कहते हैं, क्रूरा या अंधनाल भी कहते हैं। और बाहर की ओर अनियमित उपशाखाएं डाइवर्टिकुला निकलती हैं जो पचे हुए भोजन का डिस्ट्रीब्यूशन करती हैं और जो ये पचा हुआ जो भोजन होता है वो मेसेंकाइम द्वारा डिस्ट्रीब्यूशन होता है।
इसके बाद फूड फीडिंग एंड डाइजेशन, भोजन, असन एवं पाचन। क्या खाता है ये? जैसे कि शकर लगे रहते हैं उसमें Fasciola hepatica में, तो जो इसका फ्लूक है वो अपने परपोषी की पित्त वाहिनी की भित्ति से रुधिर, लसिका और पित्त को चूसता है। पाचन क्रिया आंत्र में बहिकोशिकी यानी कि एक्स्ट्रा सेलुलर होती है। इसके बाद इसका रिस्पायरेशन, श्वसन, पित्त में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने के कारण इसमें अवायु यानी कि एनारोबिक प्रकार का श्वसन होता है। और इस प्रक्रिया में शरीर के अंदर जो संचित ग्लाइकोजन होती है वो कार्बन डाइऑक्साइड और वसी अम्लों में टूट जाता है और ऊर्जा मुक्त हो जाती है। फिर इसके बाद ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका, प्रोटोनेफ्रिडियल सिस्टम, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसी को हिंदी में कहेंगे आदिवृक्कक तंत्र। इस तंत्र का संबंध किससे है? उत्सर्जन से है और परासरण नियमन से है। इस तंत्र में जो फ्लेम सेल है इसकी, ये फ्लेम सेल है, ज्वाला कोशिकाएं इसी को हिंदी में कहेंगे, या आदिवृक्कक होते हैं। तो ये जो फ्लेम सेल है ये ज्वाला कोशिकाएं कहलाती हैं और रूपांतरित होकर मेसेंकाइमी कोशिकाएं होती हैं। प्रत्येक ज्वाला कोशिका के अंदर एक गुहिका होती है जिसके अंदर कुछ लंबे सिलिया लटके होते हैं। ये देखिए, ये सिलिया लटके होते हैं और प्रत्येक सिलिया कोशिका द्रव्य में स्थित एक आधारी कणिका, जिसे कि क्या कहते हैं, basal granule, basal granule, basal granule से निकलता है। और जिंदा फ्लूक में जो सिलिया एक लहराती हुई लौ की भांति, ये देखिए, एक ये लहराती हुई जो लौ की भांति तरंगित होती है, इसलिए इन कोशिकाओं को क्या कहते हैं, ज्वाला कोशिकाएं। यानी कि इसी प्रकार इनके स्ट्रक्चर की वजह से इनको ज्वाला कोशिकाएं या फ्लेम सेल कहते हैं। इसके बाद इसका Reproductive system, Fasciola hepatica एक उभयलिंगी होता है। मेल एंड फीमेल जो जननिक वाहिनियां हैं वो एक ही वेश्म यानी जेनिटल एट्रियम, जननिक परिकोष्ठ में खुलती हैं। सबसे पहले है नर जनन तंत्र, मेल Reproductive system, उसमें एक जोड़ी टेस्टिज पाए जाते हैं। और फिर है मादा जनन तंत्र, फीमेल Reproductive system, उसमें शाखादार एवं नली के आकार की ओवरी पाई जाती है और जो ओवरी होती है उसकी सभी शाखाएं मिलकर एक ओविडक्ट बनाती हैं। ओविडक्ट से एक छोटी कॉपुलेटरी ट्यूब निकलती है जिसे लार की नली, लार कैनाल कहते हैं। मादा जनन तंत्र से संबंधित दो प्रमुख ग्रंथियां होती हैं, एक विटेनाइल ग्लैंड और एक है दूसरी है मेहली ग्लैंड। इनसे निकलने वाला जो द्रव है वो यूटेरस को चिकना बनाता है। ये देखिए चित्र में हम देख रहे हैं, ये है मेहली ग्लैंड।
मेहली ग्लैंड, ये जो है रेड कलर की मेहली ग्लैंड, इसका काम क्या है, इससे जो निकलने वाला द्रव है वो यूटेरस को चिकना बनाएगा और जिसमें से उसमें अंडे आसानी से गुजर सकें और स्पर्म एक्टिव बना रहे। फिर इसके बाद है डेवलपमेंट एंड लाइफ हिस्ट्री, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, परिवर्धन एवं जीवन व्रत। इसका हम विस्तार से यहाँ पे इसके जितने भी लार्वल स्टेज हैं उसके बारे में देखेंगे। तो सबसे जो पहला पॉइंट है कॉपुलेशन एंड फर्टिलाइजेशन, फिर इसके बाद दूसरा पॉइंट है कैप्सूल फॉर्मेशन, तीसरा पॉइंट है क्लीवेज एंड अर्ली डेवलपमेंट, फिर इसके लार्वल स्टेज चालू होते हैं, स्टार्ट होते हैं, मीरा मिरासीडियम लार्वा है, फिर स्पोरोसिस्ट लार्वा है, फिर है रेडिया लार्वा, सर्केरिया लार्वा और मेटासर्केरिया लार्वा। तो सबसे पहला जो लार्वा है इसका वो है मिरासीडियम लार्वा। लेकिन सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसका निषेचन कैसे होगा। कॉपुलेशन एंड फर्टिलाइजेशन जो सबसे पहला पॉइंट है वो हमारा, इसी को हिंदी में कहेंगे मैथुन एवं निषेचन। तो जो यकृत फ्लूक होता है वो उभयलिंगी होते हैं, सामान्यतः कॉपुलेशन के बाद पर निषेचन पाया जाता है। और Fasciola hepatica में परपोषी की पित्तवाहिनी में मैथुन होता है। जो कॉपुलेशन होगा वो कहाँ पे होगा, पित्तवाहिनी में होगा। इसके बाद दूसरा पॉइंट है कैप्सूल फॉर्मेशन, इसी को कहेंगे हिंदी में संपुट निर्माण। जो कैप्सूल होता है वो पीला या भूरा और अंडाकार होता है, जिस पर एक ऑपरकुलम यानी प्राच्छद पाया जाता है और एक फ्लूक में एक समय में लगभग कितने तीन हजार या इससे भी अधिक ऐसे कैप्सूल हो सकते हैं। फिर इसके बाद क्लीवेज एंड अर्ली डेवलपमेंट, इसी को कहेंगे विदलन एवं प्रारंभिक परिवर्धन। तो जो यूटेरस होता है उसमें ही अंडों में क्लीवेज आरंभ हो जाता है और चार से पंद्रह दिन की अवधि में जो संपुटित भ्रूण होता है उसमें मीरासीडियम लार्वा, जो मीरासीडियम लार्वा है ये वाला मीरासीडियम लार्वा में बदल जाता है और यह अंडों से बाहर निकलकर जल में तैरने लगता है। अब इसके बाद इसका स्टार्ट होता है जो मीरासीडियम लार्वा, वो ये है मीरासीडियम लार्वा, हम चित्र में देख रहे हैं। तो कई लार्वा अवस्थाओं में यह सबसे कौन सा है, प्रथम लार्वा है। इसमें कौन कौन सी ग्लैंड है देखिए, पहले एपिकल ग्लैंड है, इसके बाद इसी को हिंदी में कहेंगे शीर्षस्थ ग्रंथि, फ्लेम सेल है, फ्लेम सेल, ब्रेन है, जर्म बॉल्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसकी जर्म बॉल्स, ये जर्म बॉल्स इसी को कहेंगे जनन गोलिकाएं। जब ये डेवलपमेंट करती हैं जनन गोलिकाएं, इन्हीं से फिर ये आगे चल के वृद्धि करता है। और फिर ये सिलिया हो गए, सिलिया है, इसी को हिंदी में कहेंगे पचमाभ। आई स्पॉट है, नेत्र चिन्ह। तो जो ये मिरासीडियम लार्वा है ये किसी भी वस्तु या जीव के संपर्क में आते हैं, उसी में घुस जाने का प्रयास करते हैं, परंतु केवल वे ही सफल हो पाते हैं जो उसमें घुस जाने का प्रयास करते हैं, परंतु केवल वे ही सफल हो पाते हैं जो अपने घोंघा परपोषी या प्रैक्टिकोलेला के कोमल भाग में संपर्क कर पाते हैं। लार्वा परपोषी के अंदर प्रवेश कर घोंघे की जो पाचक ग्रंथियां होती हैं वहां पर पहुंच जाता है और इसके बाद इसकी जो दूर दूसरी लार्वा स्टेजेज है स्पोरोसिस्ट लार्वा, उसमें परिवर्धित हो जाता है। मिरासीडियम लार्वा के बाद जो इसका दूसरा लार्वा है स्पोरोसिस्ट लार्वा। अब इस लार्वा में क्या होगा, जो इसकी शरीर भित्ति है उसमें मिरासीडियम की जो शरीर भित्ति के शेष सभी स्तर होते हैं, जो मिरासीडियम के स्तर होते हैं वही इस स्पोरोसिस्ट लार्वा में भी सारे स्तर रहेंगे। और ये प्रोटोनेफ्रीडिया विभाजित होकर प्रत्येक ओर दो हो जाते हैं। और इसकी ये देखिए प्रोटोनेफ्रीडिया है जो, ये विभाजित होकर के दो हो जाते हैं। और इनकी जो जनन गोलिकाएं हैं, जो जर्म बॉल्स हैं, जो जर्म बॉल्स हैं वो इससे अगली लार्वा अवस्था यानी कि रेडिया लार्वा में परिवर्तित हो जाती हैं। इसके बाद जो अगली लार्वा स्टेजेज है वो कहलाती है रेडिया लार्वा। ये है रेडिया लार्वा। इस लार्वा में क्या होता है, जो स्पोरोसिस्ट होते हैं उनकी जो शरीर भित्ति है वो फट जाने से रेडिया लार्वा बाहर निकलते हैं और जो लार्वा का शरीर है वो जर्म बॉल्स और मेसेंकाइम कोशिकाओं से भरा होता है। गति करता हुआ रेडिया घोंघे के विभिन्न अंगों में पहुंचता है और यह उसकी पाचन ग्रंथियों में रहना अधिक पसंद करता है। फिर यह अगली लार्वा अवस्था में परिवर्तित हो जाता है जिसे हम कहते हैं सरकेरिया लार्वा। इसके पश्चात ये सरकेरिया लार्वा है। इसकी शरीर भित्ति के नीचे असंख्य सिस्टोजिनस ग्लैंड सेल्स होती हैं। फ्लेम सेल्स की एक बड़ी संख्या पाई जाती है। जो फ्लेम सेल्स हैं, ये देखिए, ये फ्लेम सेल्स की जो बड़ी, ये कितनी बहुत सारी संख्याएं हैं इस सरकेरिया लार्वा में फ्लेम सेल्स की बहुत बड़ी संख्याएं पाई जाती हैं। फिर सरकेरिया मैच्योर होकर परपोषी के ऊतकों से गुजरता हुआ, टिश्यू से गुजरता हुआ वहां से बाहर जल, जल में निकल आता है।
और सरकेरिया जल में तैरता रहता है या किसी जलीय पौधे की पत्तियों पर रेंगता रहता है। इस प्रकार दो या तीन दिन सक्रिय जीवन व्यतीत करने के बाद इसकी जो पुच्छ है, इसकी जो टेल है, वो समाप्त हो जाती है और यह किसी जलीय पौधे पर पुटीभूत होकर मेटासर्केरिया लार्वा में बदल जाता है। ये मेटासर्केरिया लार्वा है। ये जितने भी लार्वा हैं ये सब इसकी डेवलपमेंट यानी कि शरीर का जो बॉडी बन रहा है उसकी सबकी डेवलपमेंट स्टेजों स्टेजें जो होती हैं वो उन लार्वों के रूप में ये बढ़ता रहता है। इसके बाद है मेटासर्केरिया लार्वा। ये बिल्कुल गोलाकार है, चित्र में हम देख रहे हैं पूरा गोलाकार है ये, और घास की एक ही पत्ती पर हजारों मेटासर्केरिया चिपके पाए जा सकते हैं। ये जो मेटासर्केरिया है ये हजारों मेटासर्केरिया चिपके पाए जा सकते हैं सिर्फ एक ही पत्ती पर, पौधे की एक ही पत्ती पर हजारों मेटासर्केरिया चिपके पाए जा सकते हैं। ये गोलाकार हैं। परपोषी का जो संक्रमण है उसकी पत्तियों के चरे जाने, परपोषी का जो संक्रमण है इसकी पुटियों से युक्त घास एवं जलीय पौधों की पत्तियों के चरे जाने पर हो जाता है। जैसे कि ये जो मेटासर्केरिया लार्वा है ये किसी पत्तियों पर चिपके रहेंगे, इसके बाद जो सीप आएगी, जो भेड़ होगी, उस पत्ती को खा जाएगी और उस पत्ती को खा जाने से जो मेटासर्केरिया लार्वा उस पत्ती पे चिपका हुआ है उस वो भेड़ के पेट के अंदर चला जाएगा और भेड़ इन्फेक्टेड हो जाएगी। फिर इसके बाद जो आंत्र होती है वहाँ पर प्रारंभिक भाग में इसकी पुटी घुल जाती है और लार्वा मुक्त हो जाता है। इसके पश्चात यह आंत्र भित्ति को भेद कर देह गुहा में आ जाता है। अब यह लीवर का संक्रमण करता है और फिर उसके ऊतक को खाता रहता है और फिर उस जो ऊतक होते हैं, जो टिश्यूज होते हैं, उनको खाते रहने से फिर यह पाँच से छः सप्ताह के अंदर बड़ा हो जाता है। इसके पश्चात यह पित्तवाहिनी में स्थित होकर लैंगिक रूप से मैच्योर हो जाता है। तो ये इसका पूरा लाइफ साइकिल रहा। इसके बाद है पैथोजेनेसिस। ये ये रोग जनन है, रोग जनन पैथोजेनेसिस। इसके प्रभाव से क्या हो सकता है? Fasciola hepatica के प्रभाव से पित्तवाहिनी और जो लीवर है वो क्या हो सकते हैं, क्षतिग्रस्त हो सकते हैं। इसके कारण पित्तवाहिनी में सूजन आ जाती है और हेपेटाइटिस नामक रोग जो है हो जाता है। अत्यधिक संक्रमण होने पर यकृत के जो लीवर है उसका सामान्य मेटाबॉलिज्म उपापचयी कार्य में गड़बड़ी आ जाती है और इस प्रकार उत्पन्न हुए रोग को यकृत विगलन क्या कहते हैं, लीवर रॉट कहते हैं।
अब जब रोग हो जाएगा तब इसकी चिकित्सा होगी, कुछ मेडिसिन लेना पड़ेगा। तो किस प्रकार की मेडिसिन ले ले सकते हैं? एंटी हेलमिंथ मेडिसिन ले सकते हैं, जैसे कि हेक्साक्लोरोएथेन, कार्बन टेट्राक्लोराइड, फिल्सिन और फिनोथियाजीन का उपयोग सफलतापूर्वक किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, Biology की आगे की वीडियो को समय से प्राप्त करने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे समय से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे।